Hello friends, welcome back my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आप लोगों के लिए study के लिए कुछ tips लेकर के आई हूँ, जिसे यूज़ करने के बाद आपकी study बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव हो पाएगी एंड आप सभी एग्ज़ाम में 95 प्लस मार्क्स लेकर के आ पाएंगे। तो चलो फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अपने tips की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स, tips पर आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो चलो फ्रेंड्स, अपने tips की तरफ चलते हैं। तो फर्स्ट tips है फोकस ऑन इजी पोर्शन, यानी कि जब भी आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले आप अपना इजी पोर्शन देखिएगा सिलेबस का कि आपको कौन सा टॉपिक इजी लग रहा है। तो जो टॉपिक आपको इजी लगे आप उसे हंड्रेड वन परसेंट आप उसे स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, जिससे कि वो वाला क्वेश्चन तो आपका गलत हो ही ना बिल्कुल भी। तो फ्रेंड्स, अब चलते हैं अपने सेकंड tips की तरफ। तो है quality is greater than quantity, यानी कि आप क्वालिटी को देखिएगा ना कि क्वांटिटी को। अक्सर करके बच्चे क्या गलती करते हैं कि वो क्वांटिटी देखते हैं, अपने सिलेबस के ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक को ख़त्म करना चाहते हैं कि जल्दी जल्दी इस टॉपिक को भी पढ़ लें, इस टॉपिक को भी पढ़ लें, इस टॉपिक को भी पढ़ लें। वो फिर ये नहीं देखते कि इस टॉपिक में हमारे कितना क्लियर हुआ है। तो आप फ्रेंड्स चाहे पाँच टॉपिक पढ़िएगा, लेकिन इतने अच्छे से उन्हें स्ट्रॉन्ग कर लीजिए कि उन पांच टॉपिक में से जो भी क्वेश्चन आए वो आपका बिल्कुल भी गलत ना हो। तो चलो फ्रेंड्स, अब चलते हैं आज की तीसरी tips की तरफ, जो कि है सेट डेली गोल्स, यानी कि हमें डेली के डेली अपने गोल्स को शेड्यूल बना लेना चाहिए कि आज हमें कौन-कौन से टॉपिक क्लियर करने हैं। इसमें आप ये टाइम मत देखिएगा कि हमें छः घंटे पढ़ने हैं कि आठ घंटा पढ़ना है या दस घंटे पढ़ने हैं। आप सिर्फ और सिर्फ अपने सब्जेक्ट प्लस टॉपिक्स को देखिएगा, हमें इतना टॉपिक और इतने सब्जेक्ट आज के दिन में ख़त्म करने हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप एक टॉपिक को आप एक घंटे में ख़त्म करें, हो सकता है कि अगला इंसान एक घंटे में ख़त्म कर रहा है तो आप उसे शायद पैंतालीस मिनट में ख़त्म कर सकते हैं या फिर सवा घंटा भी लग सकता है। तो हर इंसान का एक अलग होता है, पढ़ने का तरीका अलग होता है, पढ़ने की टाइमिंग अलग होती है। तो आप सिर्फ और सिर्फ टॉपिक देखिएगा और आप अपनी सब्जेक्ट देखिएगा, ना कि टाइमिंग। तो चलो फ्रेंड्स, अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप की तरफ। फोर नंबर की tips है फिजिकल हेल्दी, यानी कि आप जब भी आप study कर रहे हैं तो फिजिकल हेल्दी रहना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। हमारे महान वैज्ञानिक अरस्तु जी ने भी बोला है, healthy mind lives in healthy body, यानी कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का विकास होता है।
यानी कि जब आपका शरीर हेल्दी रहेगा आ तो आपका जो माइंड है वो भी बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा और जब माइंड सही रहेगा तो आपकी जो study है वो बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव हो पाएगी। तो फ्रेंड्स, अब चलते हैं आज की नेक्स्ट tips की तरफ, जो कि है फिफ्थ नंबर की, यानी कि revision. Revision is the most important, मैं हर अपनी वीडियो में बताती हूँ। आप पर डे का वन आवर रिवीजन के लिए आप सेट रखिएगा कि वन आवर आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है। काफ़ी बच्चे क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपने टॉपिक्स को ख़त्म करते जाते हैं, अपने सिलेबस की तरफ बढ़ते जाते हैं, ख़त्म करते जाते हैं और रिवीजन नहीं करते हैं, तो वो बहुत बड़ी गलती करते हैं। तो आपको सबसे ज़्यादा रिवीजन पर ध्यान देना है। और सिक्स नंबर की tips है आज की लास्ट कि solve many paper as possible, यानी कि जितने भी आपके सैम्पल पेपर हैं उन्हें सॉल्व करना है। उससे क्या होगा, आपको पता चलेगा कि कौन सा क्वेश्चन किस तरीके से पुटअप हो रहा है, एग्जामिनर किस तरीके से पूछ रहा है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को आज की सभी tips पसंद आई होंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को इसमें से एक भी tips पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye and take.